प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि अगले 25 साल में विकसित भारत का हमारा लक्ष है और यही हमारा सपना है हम हमेशा अपने मूल पर टिके रहे हैं प्रधान मंत्री ने आज ऑस्टेलिया में सीडनी के कुडोस बैंक एरिना में एक सामुदाई कारिक्रम में भाग लिया इस दवरान उन्होंने प्रवासी भारतियों को सम्बोधित किया आउस्टेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज भी इस कारिक्रम में शामिल हुए इस अवसर पर प्रधानमंत्री श्रीमोधी ने कहा कि हम विश्व को एक परिवार मानते हैं ऐसे में भारत जब G20 की अपनी प्रेसिडेंसी तै करता है तब कहता है One Earth, One Family and One Future दुनिया जानना चाहती है आज की दुनिया जिस वर्ड और्डर की तरफ जा रही है जिन संभावनाओं को तलाज रही है उसमें ये स्वाभाविक भी है भारत हजारों वर्षों की जीवन्त सब्व्यता है भारत मदर अब डेमोक्रिसी है हमने समय के अनुसार खुद को ढाला है लेकिन अपने मूल सिधानतों पर फंडामेंटल्स पर हमेशा ठीके रहे है हम रास्त को भी एक परिवार के रुप में देखते हैं और विश्व को भी एक परिवार मानते हैं वसुद है उक्टों काम और इसलिए जब भारत अपनी जी ट्विंटी प्रेसिडेंसी की थिम तै करता है तो कहता है अपने आदर्सों को जीने का उसका स्वभाव देखिए जी ट्विंटी प्रेसिडेंसी में भारत कहता है वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर इस अवसर पर प्रधानमंत्री श्री मोधी ने कहा कि हम विश्व को एक परिवार मानते हैं ऐसे में भारत जब जी ट्विंटी की अपनी प्रेसिडेंसी तै करता है तब कहता है वन अर्थ, वन फैमिली, एंड वन फ्यूचर प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारी जीवन शैलियां भले ही अलग हैं हमें योग, क्रिकेट, फिलमे, मास्टर सेप और पर्वत्यवार भी जोडते हैं इस सामुदाईक कारिक्रम में 20,000 से अधिक प्रवासी भारतियों ने भाग लिया मुख्यमंत्री भुपेश बगेल भीट मुलाकात कारिक्रम के तहट कोर्वा जिले के ग्राम कुदमूरा पहुँचे यहां उन्होंने विभिन सामाजिक संगठनों और प्रतिनिधी मंडलों से मुलाकात की विभिन समाजों के प्रतिनिधियों की मांग पर समाजिक भवन निर्माण के लिए उन्होंने राशी स्विक्रित की साथ ही उनकी समस्याओं के निदान के निर्देश जिला प्रशासन के अधिकारियों को दिये इस अवसर पर मुख्यमंत्री भुपेश पगेल ने करतलाक शेत्र तक बांगू नहर का विस्तार करने और पानी पहुचाने की गोशना की इसके अलावा रामपूर और उम्रेली में महाविद्यालाय और करतला में जिला सहकारी बैंक की शाखा खोलने की भी गोशना की को ये आए और उसका सब्सक्राइब करें तक ये वो में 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 सब्सक्राइब म्हाविद्यालाया है इस्रामपूर और मुख्यमंत्री ने बरपाली में स्वामी आत्मनंद अंग्रेजी माध्यमी स्कूल खोलने तथा रामपूर में 25 देवगोडी बनाने की भी घुशना की पूर्व विधान सभा ध्यक्ष धरमलाल कौशिक और अन्य भाजपा नेताओं ने राज सरकार पर गौठानों में 1300 करोड रुपए के घुटाले का आरूप लगाया है बिलासपूर में आयोजीत एक पत्रकार वरता में श्रीकौशिक ने कहा कि केंद्र सरकार के 14 तथा 15 विध के साथ DMF और मंडरेगा के पैसों का दुरुपियों किया गया है तो मुख्यमंत्र जी जो आवर्ण पुरे देश पर बनाने का प्रयास किया है लेकिन जमीनी हापिज़त में जाकर के दिखेंगे तो ना वहां पर गौठान के टाइप आपको लगेगा बिलासपुर में आयो जित श्रीकौशिक ने कहा कि भाजपा नेताओं ने बिलहा, मस्तुरी, बेलतरा और तकहतपुर के गौठानों का निरिक्षन किया इनमें मवेशियों के लिए चारा पानी का इंतजाम नहीं है वहीं वर्मी कंपोस्ट बनाने वालों को भुकतान नहीं किया गया है शिकौशिक ने कहा कि केंद्र के 14 तथा 15 वित की राशी के साथ DMF और मनरेगा के पैसे का दुरुपियों किया जा रहा है इधर भाजपा की वरिश नेतरी और राजी सभसांसद सरोच पांडे ने दुर्ग जीले में इस्थित कोसा नाला गौठान का निरिक्षन किया बाद में पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने बताया कि गौठानों में राजी सरकार द्वारा काफी खर्च करके साज सज्जा का कार्या किया जा रहा है मगर जब ये गौठान पहुची तो वहां पर गाए नहीं थी और गौठान में अविवस्था का आलम था कहीं कोई गाए नहीं थी, कोई विवस्था नहीं थी लेकिन आज इसको जिसप्रकार से सुसजचित किया गया लेकिन जब सुझटचित किया जाता है और आननफानन में जब कोई काम होता है तो जैसा दिखाई देता है एक गौमाता उपर जा चुकी है बैठे बैठे चली गई है भूसा है चारा जो दिया हुआ है उसमें कोई दाना का नाम नहीं है पीने का पानी की विवस्था नहीं है मैं ये कहना चाहती हूँ कि जिस प्रकार के गौठान में विवस्था की बात मुख्यमंत्री जी कहते हैं और उनके भेट मुलाकात में लोग इस बात को कहते हैं कि वो गोबर बेशते हैं तो आपने हाँ पर कोई ट्रैक्टर खरीद लेता है, कोई सोना खरीद लेता है ये प्रायोजित कारिक्रा मुख्यमंत्री को आप कहना बंद कर देना चाहिए भारतिय जनता पार्टी के विभिन्न मोर्चा मंडलों द्वारा गौठान पोल खोला भ्यान चलाया जा रहा है जिसके तहट भाजपा के लोग गौठानों का आकस्मिक निरिक्षण कर गौठानों की हकीकत को जनता के सामने ला रहे हैं आकांक्षी जिलों में से एक महासमुन जिला प्रदेश का डिजिटल जिला घोशित किया गया है इस बारे में लीड बैंक के प्रबंधक अनुराग शिवस्तों ने बताया कि राज इसतरी बैंकर्स समीती द्वारा महासमुन जिले को प्रदेश का पहला डिजिटल जिला घोशित किया गया है जिले में सभी हित ग्राहियों को बैंकिंग सुविधाएं उपलब धकराई जा रही हैं मार्च 2023 के आख़णों के आधार पर हमने ये हमको SLBC और RBI ने जोइंटली डिजिटल डिस्टिक्ट इसको गोशित किया है और निश्चेत रूप से इस प्रोजेक्ट को जब हमने इंप्लीमेंट किया है तो बहुत सारे आयोजिन किये हैं कैम्स लगाए हैं BC के माध्यम से ब्रांचेज के माध्यम से और फिल्ड बजीट्स भी बहुत सारी हुई है यहाँ पर बहुत सारे प्रोजेक्ट भी लॉंच जैसे के जब प्रजानमंत्री जी ने माननी प्रजानमंत्री जी ने 75 डिवियू जब लॉंच किया थे पूरे देश में तो महासमुन में भी डिवियू का सुभारम हुआ था और डिजिटल सेवाओं का जो स्तर है वो महासमुन जिले में काफी एनहेंस हुआ है और यह आम जनों के जीवन में बहुत सारा परिवर्तन लेके आया है डिजिटल जिला के बारे में उपफुकताओं का कहना है कि वे खाता खुलवाने के बाद पैसे निकालना, पास्बुक भरना, स्वयम करते हैं इससे समय की बचत होती है सुईधा को देखते हुए सारे कस्टमर इसका उपयोग करने लगे शुरू में तो समझ नहीं आया कि डिजिटल वेंकिंग कैसे हम उपयोग करें धीरे धीरे जब समझ में आने लगा तो आज सब लोग इस सुईधा का उपयोग करते हैं मैं खुद भी वी वेंका बड़ोदा का और यूनो एस बी आई का मैं उपयोग करता हूँ गौर तलब है कि अक्टूबर 2020 से देश के बयाले जिलो में डिजिटल जिला अभियान शुरू किया गया था इनमें महासमुन जिला भी शामिल है जिले में सरकारी और निजी कुल मिलाकर 24 बैंकों की 118 शाखाएं संचालित हैं जिसमें 13,34,770 खाते हैं और सभी खाता धारकों को कम से कम एक डिजिटल सेवा से जोड़ा गया है इन्हें ये बैंकिंग सुवेधाएं उपलब धकराई जा रही है केंद्रिय खेल मंत्रालाय और युवा करिक्रम तथा नेहरू युवा केंद्र संगठन द्वारा मुगेली में जिला इस्तरिय युवा उत्साव का आयोजन किया गया करिक्रम में सांसद और भारतिय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरुन साव शामिल हुए पत्रकारों से चर्चा करते हुए शिर साव ने कहा कि युवा उत्साव का आयोजन देश के युवाओं में राष्ट भक्ती की भावना जागरित करने के लिए किया जाता है इससे नई प्रति भाव को सामने आने का अवसर मिलता है युवा केंद्र द्वारा भारत सरकार के निर्देशा नुसार भारत सरकार की योजना से आजादी के अमरित महुत्साव के अवसर पर युवाओं में राष्ट भक्ती की भावना जागरित करने के लिए ये युवा महुत्साव का आयुजन मुंगेली में संपन हुआ है युवाओं के लिए विभिन्न प्रतियोगिता हैं आयुजित की गई विभिन्न प्रकार के सांकृतिक करक्रम आयुजित की गई ताकि युवाओं के प्रतिभाओं को आउसर मिल सके ये जीला इस्तर पर चैनित जो प्रतिभागी हैं वो राज इस्तर की प्रतियोगिता में भाग लेंगे और राज इस्तर में चैनित प्रतियोगी राश्टी इस्तर की प्रतियोगिता में भाग लेंगे तो निश्य दुप से मुगेली के इन युवाओं को राश्टी इस्तर पर अपनी प्रतिभा दिखाने का आज आउसर मिला है जिला इस्तरीय युवा विस्ताव कारिक्रम में चित्रकला, कवेता लेखन, फोटोग्राफी, प्रतिव विताएं आयोजित की गई इस बारे में नहिरु युवा मंच मुगेली के कारिक्रम समनवयक अरुण कुमार ने बताया कि इन प्रतिव विताओं में जिले के तीनों विकासखंड, मुगेली, पथरिया और लोर्मी के युवाओं ने हिस्सा लिया इस बारे मुगेली जिले में आज कारिक्रम सफल रहा है जिसमें मुगेली जिले के तमाम युवा सांथी उपस्तित थे करिक्रम इस सल पर विभिन्न शास्किया और अन्य विभागों की जानकारी से संबंधित प्रदर्शनी लगाई गई थी साथ ही उतक्रिष्ट प्रदर्शन करने वाले प्रतिवागियों को पुरसकार भी प्रदान किया गया और अब कुछ खबरें जिलों से एने तरह जिले में पानी की समस्या से परिशान लोगों ने धरना प्रदर्शन किया ये लोग कलेक्टरेट परिसर पहुँचे और जन दर्शन के दौरान कलेक्टर पदुम सी एलमा से मुलाखात कर उन्हें अपनी समस्या से अवगत कराया चापा के अकलतरा रेलवे स्टेशन में यातरियों को होने वाली समस्याओं के निराकरण की मांग को लेकर रेल संघर्ष समीती के सदस्यों ने रेली निकाल कर शास्त्री चौक में धरना प्रदर्शन किया इन लोगों का कहना है कि कई ट्रेनों का स्टॉपेज अकलतरा रेलवे स्टेशन में नहीं है इससे यात्रियों को परिशानी हो रही है उन्होंने मुंबई हावडा और टाटा बिलास्पू ट्रेन का स्टॉपेज करने की मांग रेलवे के DCM से की है भारती जन्रता पार्टी महिला मूर्चा की कारेकरताओं ने राजनान गौण शहर में दाकेरल स्टॉरी फिल्म देखी चात्राओं के संघर्ष पर आधारित फिल्म दा केरला स्टोरी को सिल्वर स्क्रीन में दिखाने की विवस्था पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सी ने की थी फिल्म देखने के बाद महिलाओं ने दा केरला स्टोरी को शिक्षा प्रद और प्रेरख बताया है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्रिय उपाध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमनसी ने चलबो गौठान, खोलबो पोल अभ्यान के तहत राजनादगाउं जिले के फुलजर कक्रेल और पार्री कलक्षेत्र गौठान में पहुचकर इन गौठानों का नेरिक्षन किया और राज सरकार पर तेरा सौ करोड रुपए के भ्रष्टाचार करने का आरोप लगाया भारतिय जनता पार्टे इन दिनों चलबो गौठान, खोलबो पोल अभ्यान चला रही है इसी के साथ ये समाचार बॉलेटिन समाप्त हुआ, नमस्कार